जनाब पेशकार, बानो जुलेखा ने आपको याद परमाया है चलिए जनाब परमाया है अब भी हमसे नजरे चुरा रहे हो युजासिफ आपको यहाँ इतलब किया गया है ताके मैं अपनी खाहिश का एक बार फिर इसहर करूँ ऐसे खाहिश का हिजार मत कीजिए क्योंके मेरा जवाब अब भी नती में होगा अब तक मुझसे खाफा है युजासिफ उस रोज की पापत में माजरत चाहती हूँ मैं किसी गुनाह के लिए राजी नहीं हूँ और आप की ये खाहिश कभी पुरी नहीं होगी तुम जानते हो ना जुलेखा लफ़ ना से नाशना है मैं तुम्हे बहुत चाहती हूँ और तुम्हे हासिल करनी के लिए कोई भी इंत्याहिर कदम उठाने से द्रेग नहीं करूंगी यह तक के मुझे आदिश दोजख में पहुंचा दिए आदिश दोजख नहीं अलबत्ता जन्दान क्यों नहीं मुझे मजबूर मत करो बहस कीजिए बानू इससे ज्यादा मुझे और अपने आपको रुस्वा मत कीजिए जनाबे पुतिपार ने तो हमारे साथ कोई बुराई नहीं की उनकी इज़त वाबरू का मज़ीद तमाशा मत बनाईए तुम्हें यहां नसियतों के लिए नहीं बुलाया गया गालिबन अतास का इरादा नहीं बहुत खुद जा सकते हैं लेकिन ये जान लीजिए कि आज के बाद जुलेखा अपने सीने में दिल की जगा पथर रख लेगी जा सकते हैं ये कस्र मेरे लिए जन्दान से बत्तर हो गया है मुसलसल किसी ने किसी साथ इशोचाल बाजी का खौफ लगा रहता है हर वग किसी ने किसी तोहमत और बहुतान लगने की फिक्र लहाक रहती है जब तुम जुलेखा की अतात और फर्मा वरदारी का इरादा नहीं रखते तो भाग क्यों नहीं जाते मैं भी तुमारी मदद करूँगा इस तरह फरार होकर तो मैं खुद पहले की तमाम तोहमतों की तश्दीक कर दूँगा अच्छा तो फर्मा रमा आमुन हुताब के पास चले जाओ वो यकीनन आपकी मदद करेंगे आमुन हो तब क्यों बेशक मेरा खुदा आमुन हो तब से कहीं ज़्यादा कुदरतमन है वो इस वक्द भी मेरे हादाद से बहुभी पाकिफ है क्या जनाब पूतिफार भी कुछ नहीं कर सकते उन्हें इल्म है के जलेखा मुकसर हैं तो कौन सा एकदाम कर दिया मैं इन खवातिन की दी गई गुना की दावत की बनिजबत जन्दान को तरजी दूँगा मैं खुदावन्य कादिर उतवना की पनाह मानता हूँ और सबर इक्तियार करता हूँ और मुनते दिर्हों के आहिंदा हालाब क्या रोख इक्तियार करते हैं और खुदावन का इरादा क्या है कौन सा कदम है जो उठाया ना हो कौन सा ऐसा हर्बा है जो इस्तमाल न किया हो दिल की ऐसी कौन सी बात है जो कही न हो कौन सी चाल है जो चली ना हो कौन सा नकरा है जो मैंने उठाया न हो अब तुम ही बताओ मैं क्या करो मिसर की अश्राफजादियां वो ही जो मेरी देरी ना दुश्मन है उनकी नजर में भी जन्दान ही वाहिद आले अब जब कि आपका और मिसर की अश्राफजादियों का दरत मुश्तरिक है तो दर्मान भी मुश्तरिक ही होगा मैं भी कैरोबन की ताइद करूगी ठीक है तो हम इकदाम करेंगे आज से युजा सीफ जुलेखा का दूसरा रुख देखेगा इश्क में देहते जुलेखा के रुखसार अब नफरत की आख में बदल कर स्या हो जाएंगे आली जनाप यह आप उपी फर्मा रवा आमून हो तक के सुफलेदार हैं खुदा तुम्हे सलामत रखे यह आमून के बड़े पक्चे पैरोकारों में से हैं मैंने हमेशा इन्हें आमून के साथ राद न्याद में मस्भूल पाया है आजकल हमारा अर्जीम खुदा आमून गमगीन है काफी अर्शे से कुछ अफराद उसके खिलाव साजिशे कर रहे हैं और उसकी नाबूदी का इरादा रखते हैं आमून के पैरोकार अब उससे गाफिल हो चुके हैं और उसका दिफार नहीं करते हैं लेकिन मैं अभी ऐसे बहुत से लोगों जानता हूँ जो दिल जान से आमून के परस्तिश करते हैं और वो भी कम नहीं आली चनाब मुझे यहीं फिकर लाक है कि कहीं इबाकी मानदा तादाद भी मुन्तशिर ना हो जाए अफ्सोस के तमाम हालात अवाम के सामने नहीं लाए जा सकते बाद हालात मायूस कुन होते हैं अल्बता जनाब केबुनी ने आमून होतब और पूतिफार के बारे में कई मतालिब कर जिकर किया था कि जिन पर यकीन करना जरा मुश्किल है शुरू में हमारे लिए भी यकीन करना मुश्किल था लेकिन अब हमें पता चला है कि आमून होतब ने पूतिफार को लशकरकशी का हुकम दिया है ताके माबद पर हमला करके आमून और उसके पैरकारों को नेसो नाबूत करते आली जनाब अब आप से क्या छुपाऊं मैंने भी महसूस किया है कि फर्मारवा आमून होतब के काहिनाने माबद से तालुकात कुछ अच्छे नहीं है लेकिन वो आमून के भी दुश्मन होंगे ये अंदादा नहीं था आप तो जानते हैं वो मकामे नीम खुदाई रखते हैं वो खुद खुदा के फर्जंद हैं यही उनके गुनाह को संगीन करता है उन्हें तो खुदाओं को खादिम होना चाहिए बाराक्स इसके वो तो उन्हीं खुदाओं के गद्दाल निकले है अगर वो उस काफिरो बेमान पुतिफार के जरीए माबद पर हम्रा करने में काम्याब हो गए तो आमून और उसके पैरोकारों को नेस्तो नाभूत कर देंगे ऐसे में हमें क्या करना चाहिए कुछ तो करना होगा जनाब आखमा हुभी लश्कर के तैयारी और जंग का हुकम क्यों नहीं फर्मा देते ऐसी सूरत में हज़ारों बेगुना माशूम लोग और काहिनाने माबद मारे नहीं जाएंगे नहीं मैं इस कटले आम का मुर्तिकिब नहीं हो सकता तो फिर क्या करें हाथ पे हाथ धर के तो नहीं बैठा जा सकता ना मेरे खयार में हमें इस अजीम कटले आम की रोग थाम के लिए और आमून के दिफा के लिए इस फितने के असल असबाब की बीचकनी करनी होगी पहले आमून हो तब फिर पुतिवार मावग ऐसे शक्स की तलाश में है जो इस आहम काम को बहुती अंजाम दे कर आमून की खुशनूती का सामान मोहिया करें नहीं, नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकता मैं हर्गिज नहीं कर सकता अली चनाब मैं पुश्ता को नहीं मार सकता वो मगामे नीम खु़धाय रखते हैं मैं ऐसा हर्गिज नहीं कर सकूँगा तुम यह पिए अउक्षी ज़त जानते हो कि मैं आमून के तमाम मावबुद का काईन आहाम हूँ और मकामे नीम खुदाई रखता हूँ मैं तुम से पूछता हूँ, एक ऐसे शखस का जुम जो खुद खुदाओं मेंसे हो, और दूसे खुदाओं से तुछबनी रखे, क्या जाधा संगीन नहीं है। शानियन, तुम अपने इस मुकर्दस एक्दाम से ना सिर्फ आमुने बुद्रक को नाबूदी से बचा सकते हो, बलके हज़ारों बेगुनाओं की जान को भी। और मेरी जान का क्या होगा? मेरे बीवी बच्चों का क्या होगा? इस काम की अन्जाम जही नहीं थी आसान है मैं इसका तरीके कार तुम्हें बताऊंगा तुम क्यों चाहते हो के हमेशा एक सुफरादारी के उहदे पर पाइम रहो आखिर तुम वजीर ख़दाना या मिश्र के वजीर जरात क्यों न बनो मैं वजीर ख़दाना वजीर जरात मिसर मजीद इसके सेकलों तलाई सिक्के जो तुम्हें पूरी उम्र के लिए हर पिसम की जहमत से आजाद चड़ देंगे क्या फर्माया किसने तलाई सिक्के हजार सिक्के काफी हैं तो दो हजार सिक्के वो क्या है के कसर मेरे एक दोस्ट है जिसके साथ मिलके ये काम अंचान देना होगा लेहाजा अगर दो हजार सिक्के हो जाएं तो कोई इतराज नहीं आमून की हिफाज़त भी खाटे उस्टी टॉलस से इस्तफादा तो करना ही होगा अली जनाब अगर मैं काम्याब ना हो सका और गिरफतार हो गया तो ऐसी सूरत में मेरे भी बच्चों का क्या होगा गिरफतारी की सूरत में अगर मेरा या धीगर काहिनान माबद या कीबुनी का नाम जुबान पर ना लाए तो तुमारे भी बच्चे आमून की पना में होगे और उन्हें कुछ नहीं होगा और अगर तुमने अपनी जबान खोली तो तुम और तुमारे एले खाना आमून के अज़ाब कर शिकार होकर नेस्टों नाबूट हो जाएंगे आली जनाब बानो जुलेखा शर्फ बार्याबी चाहती है उस कनानी खुलाम ने आपके मना करने की बावजूद उस राप के वाके को हर किसी से बेयान करें। अब ये कौन सी नई चाल है तुमारी खुल कर बेयान करो गालिबन आप नहीं जानते इस खबर ने हमें किस हद तक रुस्वा कर दिया है हर जगा इसी बात के चर्चे हो रहे हैं कि अजीज मिस्ट में उस गुलाम को अपनी बीवी के साथ देखा लेकिन चश्म पोशी ख्यार कर ली ना कोई कैदो बंद ना तौक और सलासिल हरता के कोड़े और ताजी आने भी नहीं तुम मुझसे चाहती हो कि मैं एक बेगुना को कैद में डाल दूँ अवल तो ये कि वो बेगुना नहीं है कि वो रास फाश करने का मुर्टकिब हो दूसरा मेरा मकसद है ऐसे एकदाम से है जो बजाहिर आर्जी मुद्द के लिए हो मसलन कैसे एकदाम उसे जन्दान में डाल दे यकिनन युजजार सीफ को कैद कर देने से बाते बनाने वाले लोगों के मुद्ध हो जाएंगे अबाली जनाम का क्या एराता है मुझे सोचने के लिए कुछ वक्त चाहिए अब याँ जाएए इस पर फिर बात करेंगे बिनरूस बिनरूस कहा हो मैं यहाँ हूँ अपपीस क्या हुआ अपने दोस से मिलने आऊँ कोई इतराज है कोई खास बात वैसे तुम अमूमन यहां बहुत कमी आते हो पतनी क्या कहूँ और कहां से शुरू करूँ कभी कभी इनसान को किसी दोस के जुरूरत होती है किसी गम गुसार की किसी यारो मददकार की मैं तुम्हारे किस काम आ सकता हूँ जानते हो बिनरूस मैं एक रासिक औल अकीद़ शख्स हूँ और खुदाओं की तोहिन किसी सूरत बरदाश नहीं कर सकता खुसर आमून बुद्रूर की तोहिन इस मामले में तुम और मैं एक से हूँ किसी ने आमून की तोहिन की है हाँ तुम भी उसे जानते हो और बारहा उन्हें हमने आमून की शान में गुस्ताखी और तोहिन करते देखा है मेरे ख्याले में समझ गया हूँ तुम्हारा इशारा आमून होतक के तरह है ना हम दोनों ने ही बारहा उन्हें आमून की बेहुरमती तोहिन करते देखा है क्या किया जा सकता है बहराल वो फर्वार रवा है हम खामोश रहने पर मजबूर हैं काश सिर्फ बेहुरमती ही की होती लेकिन वो तो आमून के खिलाफ नापाक आजाइम रखते हैं और चाहते हैं कि आमून परस्तों की बिसात लपेट दें खुदायान रह्म करें अगर समें जर्वी हकीकत हुई तो एक बड़ी जंग हत्मी है और हजारों बेगुना मारे जाएंगे अगर तुम्हारे बस में इस कतले आम की रोक थाम और आमून बुजरुग और काहिनाने माबद की निजात हो तो क्या ये काम अंचाम दोगे हाँ बेशक लेकिन जंग की रोक काम मेरे और तुम्हारे जेसो के बसकी बात नहीं हम आमून और आमून होतफ के लशकुर को आपस में टकराने से तो नहीं रोक सकते लेकिन जंग का हुकम सादिर होने में तो हाइल हो सकते हैं तुम कहना क्या चाहतो खुल कर बताओ बहरा हम किस तरह आमून होतफ की तरफ से सादिर होने वाले होकम के माने हो सकते हैं इसी बात की फिकर में तो हूँ मैं और इसी मसले का राहे हल तलाश करने में तुम्हारे पास आया हूँ राहे हल? मसलें कौन सा राहे हल? मैं जाओं और जाकर आमून हुटप का मु बंद करतूU ताके वो जंग का फर्मान सादिर न करे आमून हुटप का मु बंद नहीं कर सकते लेकिन उसे हमेशे के लिए खामशतू कर सकते न खुदो की कसम अगर बस करो बस करो बस करो तुम्हें अंदाजा भी है तुम क्या कर रहे हो दिवाने हो गोई या अपनी जिन्दकी से बेसार हो गया हो बीनरूस क्या तुमने नहीं कहा था कि तुम्हारा दिल चाहता है कि आमून की नाबुदी और लोगे गतल आम की रामे हाइल हो जाओं हाँ हाँ लेकिन ये कोई राय हल नहीं है आमून होता खुद मुकामे निम खुदा ही रखते हैं इन्हें कैसे मारत रखता है नाई आमून होता मकामे निम खुदा ही नहीं रखते हैं अगर वो खुद खुदाओं में से होते तो आमून और दिगर खुदाओं के खिलाद कोई एकदाम नहीं उठाय जा सकता आखिर किस तरह मुम्किन है कि इतने सारे मौफिजों और सिपाहियों के मौज़दगी में इतनी असानी सी जैसे कि तुम कह रहे हो इतनी अजिम कुद्रत को रास्ते ते हटाया या मारा जा सकता है क्यों नहीं ज्यादा नहीं सिर्फ चंद कत्रे जहर के ना लशकर की जरूरत ना जोर बाजू की मैं किसी भी खुदा के खिलाफ का दव नहीं उठा सकता अगर तुम्हारे बकौल आमुन हो तब खुद खुदाओं में से हैं तो फिर उनका जर्म और संगिन हो जाता है मेरा ख्याल है कि एक खुदा सिर्फ एक खुदा को रास्ते साटा देना तमाम खुदाओं के नाबूदी और हजारों बेगुना इंसानों के खुण रेजी से कहीं बैतर है मेरा ख्याल है हमें मज़द गोर और फिकर करना चाहिए इस पर मज़द सोचना चाहिए उजलत बाजी ठीक नहीं है वक्त कम है अगर कल ही आमून हो तब मामद पर हमला करना का हुकुम सादिर कर देते हैं तो जानते हो क्या क्यामत तूट पड़ेगी बहराल हमारे पास कल तक का वक्त तो है न मुझे हाज राज सोचने का मौका दो मैं कल फिर आओंगा अगर तुमने मेरी मदद ना की तो मैं केला ही इस अजीम सानही की रोक थाम के लिए ये क्दम उठाओंगा तुम सिर्फ खामोश है ना सिर्फ खामोश पस अगर हम कामयाब नहों सके तो अगर वो जो फर्जन्द खुदा है हमारे रास से बाख़बर हो गये तो अगर कामयाब हो गये तो पती फार और उसके सिपाई के हमें जिन्दा छोड़ेंगे हमारे बीवी बच्चों का क्या होगा अगर आप उपीस ने अकेले ही कोई कदम उठाया और मुझे भी अपना शरी के जिन्द ठराया तो फिर क्या होगा नहीं मालूम नहीं मालूम क्या करना चाहिए कुछ समझ नहीं आ रहा बिनरूस बिनरूस कौने क्या काम है खुदावन रामून होट अपने शराब तलब की है जी बेटर बहुत बेटर अभी लाया जनाब युजार सीफ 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 लिवारी है ना, शायद कोई आहम मसला है, परिशान मत हो ये, मुझे खुदावन्द मताल के होते हुए किसी का कोई खौफ नहीं, मैंने तुम से कहा था कि उस रोज के वाक्य को भुला देना और किसी से कुछ बत कहना, युजार सी फैसान फरामुश नहीं है, वो खुद को आपका इसान मन समझता है, और आपकी इज़त और वकार के मामले में लापरवाही नहीं बरत सकता, तुम ने बयान किया है या नहीं, मेरी जानिब से ऐसा कुछ नहीं हुआ, तो फिर साल इस शेहर में ये बात कैसे फैल गई, वहाँ पर मौजूद लोगों में सिर्फ मैं अकेरा तो नहीं था, मुझे पता है कि मैं भाने ढून रहा हूँ, समझ में नहीं आता तुम्हारे साथ कहा करूँ, मैं तुम्हें दोस भी रखता हूँ और दुश्मन भी, मैं खुद भी आजज़ आ गया हूँ, यह कसर थमाम तर वुसतों और रानाईयों के बावजूद में दिलिए तहंगों तारीख हो गया है, हुरतों के मसलसल चालवाजियों और साकनाने कस्र के दाने और दशने का मतहम में नहीं हो सकता। सुलेखा ने मुझसे खुद जाहर किये कि तुम्हें कैद में डालतू। ऐसे में तुम क्या कहते हो। नचाहते हुए मेरे हक में में की कर बेची हैं। मेरे जिन्दान चले जाने से लोगों की ताने और तशने भी खात्म हो जाएंगे और बानु जरखा को भी भूल जाने के लिए बेहतरी मौका फरहम हो जाएगा। इसके इलावा कहिनान माबत प्याव पर एक अजनवी के हमकेदा होने का इल्जाम नहीं लगा सकेंगे। और मैं भी जन्दान मिस्र की चालबाजियों से निजात पालूँगा। क्या वाकरी तुम कैद को अजादी पर तरजी देते हो। कोई के कायद होना पसंद नहीं करता। लेकिन कोई और हल भी तो नहीं। फिलहाल तो जन्दान ही वाहिद राहे हल है। तुम्हारे बारे में बाद में कुछ सोचना हो। अभी तो मुझे कसरे आमून हो तब जाना है। जागर कहूं मेरी सवारी आमादा करें। करें हो लेकित काया। तुम्हार जाओन Bennett झाओनिय। तुम्हार कर नहीं करें। करें दो उन्हार तुम्हार तुम्हार झालिय। बिनरोस क्या हुआ तुम्हारे चेहरे का रंग क्यों उड़ा हुआ है कुछ नहीं जनाब अली कुछ भी तो नहीं मैं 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 बिल्कुल ठीक हूँ आप उपस ये बिनरोस को क्या हुआ इसकी हालत ठीक नहीं लगती कुछ खास नहीं आली जनाब बस जरा कसल मंदी है आप अपने गिज़ा तनावल फरमाईए लीजे लीजे रुटेश जनाब इस खाने को तनावल मत फरमाए ये मस्मूम है खाईने बग्दाद तुम्हारी शराब मस्मूम है मेरा खाना नहीं परमाए परमाए जी आली जनाब इन दोनों खाईनों को ग्रिफ्टार कर लो आली जा रहम कीजिए आली जा रहम कीजिए बालोती आम हमारी मदद कीजिए नहीं आली जनाब इस फिदा करता हूँ जेरो आली जनाब रुक जाओ पहले ये बताओ असल किसा क्या है आली जनाब ये गद्दार आपके कतल का इराद रखता है इसने आपके शराब में जहर डाला है ये जूट बोलता है जनाब जहर तो खुद इसने मुझे दिया था कि मैं आपके शराब में डालू बस तुम दोनों ही अपने खिज़ा और शराब में से खाओ और पियो वरना इसी जगा तुम दोनों का सरकलम करवा दूँगा मैंने आपके शराब में जहर नहीं डाला ले जनाब आप यह तुम्हारी बारी है जरा खा कर तो बताओ जाइखा कैसा है पूरा खा लो तुमने देखा बीना रूस कैसे पूरा जाम चाड़ा गया खाओ आली जनाब नहीं आली जनाब मुझसे खलती हो गई मुझसे खता हो गई मुझे बख्ष दीजे आपको खुदाओं का वास्ता मुझे बख्ष दीजे ले जाओ मुझे रह्म कीजे आप बड़े बख्ष दीजे खत्याम मुझे बख्ष दीजे घद्री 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 हमारी कसर में हमारी कुझ चाद्शे हो रही है इनकी गर्दनें उड़ा दो ये ने इनकी घद्दारी की सजा मिल ले जाएए मेरे खुदावन का हुक्म सर आंकों पर लेकिन मज़वरा है कि इस हुक्म पर नजर सानी फर्माईए नजर सानी करूँ तुम इने मौलत देना चाहते हूँ नहीं आली जनाब मज़ीद गौर और फिक्र दरकार है मेरा मशवरा है कि जब तक उनकी शरीक जुन की शनाफ नहीं हो जाती सबसे काम लीजे आली जनाब यकीन ने ने किसी के उक्साने पर ये बड़ा मुदा है ये इनका अपना कदम नहीं हो सकता मैं वजाते खुद उनसे तफ्तीश करूँगा तो ठीक है मामले की तफ्तीश करो और मुझे फॉरन इत्ला करो मैं मुनतजर हूँ जा सकते हो बो पता तो चले कि असल माज़रा क्या है पहले तुम बोलो आप उपीस किसने या किन लोगों ने तुमें कहा कि फर्मारवा और उनके एल खाना की खाने में जहर मिलाओ किसी ने भी नहीं मैंने खुद अपने मर्ची से अचा किया है क्यूं खुदावन आमून हुटब ने तुम्हारा क्या बिलाणा था इसलिए कि मैंने सुना है कि जनाब आमून हुटब ने आपको हुकम दिया कि माबून आमून पर हमला करके काहिनाने माबद और उदाय आमून का काम तमाब करतो तुमने सुना है लेकिन किस से है किस से नहीं सुना मैंने खुद सुना है कासर के दाखली दर्वाजे का कब मैं खड़ा हुआ था तब सुना तुम जूट बोल रहे हो मैंने खास तोर पर दाखली दर्वाजे का बगार जाइजा लिया था ताकि कोई सुन ना ले कोई बात नहीं कभी ना कभी तो हकीकत उगलोगे अच्छा तो तुम बताओ मुझे नहीं मालू कल आप उपीस ने मुझसे कहा कि आमून हो तब कराधा है कि वो आपकी तवस्त से आमून और शहरे तिप्स के माबत का नाम और निशा मिटा दे इसने मुझसे चाहा कि जनाब आली के शराब में जहर मिला दो लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया आपने देखा मैंने वो जहर भी आपके हवाले कर दिया तो क्या बिना रूस किसी और ने तुम से राप्ता नहीं किया या तुमने नहीं देखा कि आप उपीज से किसी ने राप्ता किया हो? मैंने नहीं देखा. मैंने सिवाय आप उपीज के किसी को नहीं देखा. इनके शरीके जुर्म यहां इने डून निकालेंगे. जितनी जल्दी हो सके खुफिया तोर पर नहायद राजदारी से, ऐसे कि कोई पेचान न सके इने जिन्दान जावीरा मनतकिल कर दो. सियाओ सफे, आजाद उगुलाम, जन उमर्ग, सब इनसान हैं. इन सब का एक ही खालिक है. किसी को किसी पर बरतरी हासल नहीं है, सिवाए इनसानियत और आमाल पसंदीदा की बिना पर. कारिमामा आमोमन गुलामों के हुजरों में तश्रीफ नहीं लाती, क्याकिनन कोई जरूरी काम पेशा गया होगा. क्या मैं आप से तनहाई में कुछ बात कर सकती हूँ? बानो जुलेखा जनावे पूतिफार के पास कही है ताकि वो आपके किरिफ्तारी का हुक्म खातिर फर्माएं. अब भी वक्त है, चाहें तो चारा जोई कर लें. मसलने क्या करो? बस आपकी एक नजरे रताफाद ही काफी है, तमाम असले हल हो जाएंगे. शैतान आपके अंदर से बोल रहा है. शैतान नहीं आप औरतों को मुझ पर मकरर किया है और मेरी कदूरत का बीज आपके दिलों में बोया है. लहाज़ जब तक आप सब शैतान की मुटी रहेंगी, मैं बसरे पेकार रहूँगा. और आप मुझे अपना मुटी और फर्मावरदार नहीं पाएंगी. अगर खुदाफ़न मुझे उनके शर्स महफूज न रखे और मुझ पर अपना लुद्फ करम न करे तो नहीं मारूम मेरा क्या अंजाम होगा? वो क्या कह रहेंगी? आखिर आपसे चाहती क्या है? देखो मैं तुम्हे बताता हूँ, जजार शी को या तो बानो सुलेखा का इंटखाब करना होगा, या जन्दान का. जन्दाने मिसर के बनिस्बत मैं जन्दान का इंतखाब करूँगा, अगर्चे जन्दान की सख्तियां तुलाने भी हो जाएं, बिलाखर फत्म होने वाली हैं. लेकिन एक जन्दान का रातिश दोजफ से कब खलासी पाएगा? कोई नहीं जानता. कैसी आग? तुम कुछ को जन्दान में इस लिए डाल रहे हो ताक एक फजूल सी आग से निजात पाओ. ऐसा आकिल नहीं देखा, जो हसीनों की बजाए जन्दान कुबल करें. जनाबी रुदमून, क्या हुए रुदमून? अब सुदार गमगीन हो? बिलाखिर पुदिवार ने मेरी गरफतारी का हुकम सादर कर ही दिया. क्या कह रहे थे कि ऐसा आकिल नहीं देखा? ऐसा आकिल नहीं देखा, जो खुबरू हसीनों की हमनाशीनी पर जन्दान के सक्तियों को तरजी थे. चलो चलें. खंदा पेशानी से विदा करो के युजार सिर्फ अपनी गरफतारी से अबसुर्दा नहीं. उन्हें लेकर आ रहे हैं. जरा चैरों मैं भी आता हूँ. यह सब क्या हो रहा है? बिला आखिर बानु जुल्याखा ने अपना काम कर ही दिखाया. युजार सिर्फ को जन्तान ले जा रहे हैं. नहा रहे हैं रहे हैं रहा है 된 गरी मैं अजर ने जुल्याग को अभं मैं मैं. यй्यार आखिक्श कर दो मैं खिया है причाजी मैं हो आ हैूज गेवाओagt 1 देजता हैं. अन्हें हैं जुजाजयतारे सब आशब जोरावीर्य. है फिलाज चैर पैसे थेृतारा है... मैं तयार हूँ हम जानते हैं कि आप बेगुना है मेरे नन्ने गवा हालांके तुमने सही फैसला किया लेकिन फिर भी मुझे जन्दान ले जा रहे है मैं उसकी रजा में राजी हूँ शायद तक्बीर में यही हो इसका ख्याल रखना मैं लेकिना लेकिन गानी सही बाखना वा मैं अजा लेकिना वा मैं अजा रखना कर दो कर दो कर दो कर दो अपने अर्बाब एक्तियार के एकमस से जू गर्दानी का यही नतीजा है नहीं चुंकर रब अर्बाब के हुक्म की अतायत की है लहाजा मुब्तिलाया आजमाईश तो होना था वो उसी से सक्त आजमाईश लेता है जिसे वो जादा चाहता है हम किस तरह आपकी युदाय को बरदाश करें परेशान मत हो जन्दान मेरे लिए दिहाई और निजात का सामान है मैं अपने महबूत का शुकर गुजार हूं कि जिसने मुझे इस कस्र के जन्दान से निजात दी जन्दान जाविरा के दरोगा का नाम के दामून है जो मेरे दोस्तों में से है परेशान मत हो ना मेरा बहतरीन दोस्त भी जन्दान जाविरा में है वही जिसने किदाम उनको पैदा किया है मैं बिल्कुल भी परेशान नहीं हूँ हरकत करो मैं हरो जो जाविरा किया है वहीं हरो त्रिकों जाविरा किया है अरकत करो अरकत करो अरकत करो अरकत करो कर दो कर दो करें अ। बार्फंeking में झराद करकले की ला yoga yaptरे देले हैं तेली और पेसीा बड़े पलता है व्यक्त करें जियते है के दो क्या व्यक्यआ करें दुरूद बराली जनाब पारा मुआ सिपास गोजार हूँ जनाब पारा मुआ आपने खुद को क्यों जहमत में डाला जनाब पूती फार का हुकम था मुझे बजाते खुद आना था रुक जाओ अभी सुनो इदर आओ जी हुदूद ये दोनों फर्मरवा आमून हुतब के साकी और खान समय है बिन अरूस और आपुपीस कोई भी इन से मिलने न पाए अगर कोई इनके बारे में पूछे तो फिल फार जनाब फुती फार को खबर करना और एक बात और दिहान से सुनो इन्हें दिगर कैदियों से अलेता रखना इताद आली जनाब क्या मैं पूछ सकता हूँ उनका जुरूँ क्या है आमून हुतबर उनके एले खाना के एकदाम के गतल का चुरूँ मुम्किन है इनको कतल करने के लिए कोई आए लहाज़ा कड़ी निक्रानी करना कोशिश करो इसका किसी को पता न चले अतावत आली जनाब इन्हे ले जाओ जिन्दान इंफरादी में करादी में इन्हें करादी में तबर्ण करादी इन्हें कर दो कर दो कर दो कर दो ये भी केदी है? जी जनाब पोतिफार ने इने यहां भेजा है जनाब रूदामून ने पेखाम दिया है के ये केदी जो आपके पास भेजा गया है शराफत में तमाम इनसानों से बालतर है रूदामून खसर आली जनाब पोतिफार के महाफिजों के सरपरस्ते आला? जी बिलकुल वही केदी का नाम युजार सीफ है और या आली जनाब पोतिफार के साब का मुशीर थे तुम जा सकते हो तुम्हारी जगा जन्दार नहीं ऐसा क्या कर दिये जो यहां न पड़ा? अपने अर्बाब इक्तियार के नाफर्मानी के जुर्म में यहां अताद और फर्मा बर्दारी करना सीख लोगे देखने में तो तुम कोई गुलाम या बंदे मालूम नहीं होते हो मुझे मायूस मत करें उमीद करता हूँ कि अच्छा बंदा थाबित होंगा वो तो पता चली ही जाएगा बस कोशिश करना कि जावीरा के दिगर कैदियों के साथ लड़ना जगड़ना मत वो खतनाक कैदी है इन्हें जंदाने अमूमी में ले जाओ इसका जाती समान तहवील में ले ले और इसके पाओं में बेड़ियां डाल दो कि जाएगा